नमस्कार दोस्तों, कैसे हो? आशा करता हूं कि आप लोग काफ़ी अच्छे होंगे। दोस्तों, आप में से कई सारे लोग डॉग ब्रीडर हैं और बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि एज ए पेट अपने घर पे एक डॉग रखे हुए हैं। और ये तो बहुत ही गुड न्यूज़ होती है सारे डॉग ब्रीडर के लिए या फिर एक पेट पेरेंट के लिए जो एक पप्पी चाहते हैं अपने डॉग से, लेकिन उनको कन्फ्यूजन रहता है कि डॉग प्रेग्नेंट हुआ या फिर नहीं हुआ, क्योंकि प्रेग्नेंट होने के बाद कुछ और डाइट दिया जाता है जो कि थोड़ा सा कॉस्टली होता है। तो इसको जानने के लिए कि आपका डॉग प्रेग्नेंट है या फिर नहीं है, बहुत सारे टेस्ट हैं। आज मैं आपको चुटकियों में करके बताऊंगा कि आप लोग कैसे पता कर सकते हो कि आपका डॉग प्रेग्नेंट है या फिर नहीं है। लाइव मैं आपको दिखाऊंगा। तो दोस्तों हमारे साथ इस वीडियो में बने रहिए। मैं सबसे पहले आपको एक राज बताता हूं कि यूरिन से कैसे टेस्ट किया जाता है कि आ, कोई भी चीज़ प्रेग्नेंट कैसे है। लाइक हम ह्यूमन का बात कर ले, आदमी का बात कर ले, तो वो प्रेग्नेंट कोई औरत होती है तो कैसे पता चलता है कि वो प्रेग्नेंट है। तो आज से अगर बात किया जाए सात सौ साल पहले का, तो उस समय कोई ऐसा आविष्कार नहीं हुआ था। जैसा मेरे हाथ में किट है, तो उस समय कोई ऐसा आविष्कार नहीं हुआ था। तो उस टाइम पे क्या किया जाता था, और क्या हो गया, तो उस समय औरत का जो यूरिन है उसे ले करके गेहूं के ऊपर डाला जाता था। अगर गेहूं अच्छे तरीके से ग्रो कर गया, उसमें से निकल गया गेहूं या फिर बार्ली, अगर वो अच्छे तरीके से ग्रो कर गया तो ये माना जाता था कि आ, वो प्रेग्नेंट हो चुकी है। लेकिन अगर वो अच्छे तरीके से ग्रो नहीं किया तो ये माना जाता था कि वो औरत प्रेग्नेंट नहीं हुई है। इसमें थोड़ा सा ज़्यादा टाइम भी लगता था और इसमें भी सेवेंटी परसेंट एक्यूरेसी था। वो इसलिए क्योंकि कोई भी औरत जब प्रेग्नेंट होती है तो उसके यूरिन में एस्ट्रोजन नाम का एक हार्मोन होता है जो कि सीड को काफ़ी अच्छे तरीके से ग्रो करने में हेल्प करता है। बट अब हम लोगों के पास उतना टाइम है नहीं, हम लोगों को चुटकियों में वो रिजल्ट चाहिए होता है कि प्रेग्नेंट है या फिर नहीं है। अब दोस्तों जो कि ह्यूमन का अगर हम बात करें तो ब्लड टेस्ट से भी पता चलता है और किट से भी पता चलता है, ठीक है। ह्यूमन का जो टॉयलेट सैंपल होता है उसे ले करके एक किट पे डाला जाता है। अगर किट पॉजिटिव शो कर दिया तो मतलब ये हुआ कि कोई लड़की या औरत वो प्रेग्नेंट है। अब दोस्तों वो इसलिए होता है क्यों क्योंकि उसके यूरिन में या फिर उसके ब्लड में एक H C जी नाम का एक हार्मोन पाया जाता है जो कि किट के कलर को चेंज कर देता है। इससे आपको पता चल जाता है कि कोई भी औरत प्रेग्नेंट है या फिर नहीं है। बट ये चीज़ मैंने आपको इसलिए बताया क्योंकि आपका कंसेप्ट क्लियर हो और आप अपने डॉग के बारे में अच्छे तरीके से जान पाओ। तो चलिए मैं आपको लाइव दिखाता हूँ। यहाँ पे इस किट को फाड़ूंगा और मैं आपको दिखाऊंगा कि इसमें क्या सिस्टम है। तो कैमरा को थोड़ा सा नज़दीक ले आइएगा और जूम करके वहीं से दिखाइएगा, नहीं तो हो सकता है कि ये थोड़ा सा डिस्टर्ब हो जाए। जितना दूर आप रह सके उतना दूर रहिए, बट जूम करके दिखाइए। उठ जाइए वहाँ से और फिर दिखाइए। तो मैंने इस किट को फाड़ दिया है। इस किट का जो कॉस्टिंग होता है अराउंड मतलब पचास रुपये से लेकर के और सौ डेढ़ सौ तक में मिल जाता है जनरली, ठीक है।
तो यहाँ पर देखिए किट यहाँ पे इस तरीके का होता है, देखिए ये किट है। अब दोस्तों इस किट में क्या है कि यहाँ पर सैंपल डालना होता है, यूरिन का सैंपल। यहाँ पर सैंपल डालने के बाद यहाँ पर आपको दो लाइनिंग होना चाहिए। अगर एक लाइनिंग है मतलब ये हुआ कि pregnant नहीं है लेडी। अगर सामने वाला लाइनिंग जो है वो मेन होता है, वो इंडिकेशन वाला होता है। अगर वो लाइनिंग आ गया मतलब कि कोई भी औरत या लड़की pregnant है। बट अगर ये सामने अगर आ जाए और सामने अगर लकीर ना आए मतलब कि ये किट ख़राब हो चुका है। चलिए दोस्तों अब मैं आपको दिखाता हूँ लाइव सैंपल करके। इधर आ जाओ सिलू, कम ऑन। हाँ, तो यहाँ से मैं सैंपल लेता हूँ, देख लीजिए ये सैंपल है, ठीक है। यहाँ से मैं सैंपल लिया और इसको मैं नीचे रखता हूँ। No no no, bad girl, bad bad bad, इधर जाओ। तो इधर आप नज़दीक आइए, नज़दीक नज़दीक आकर के दिखाइए, नज़दीक कमो, हाँ और नज़दीक। यहाँ देखिए इसमें सैंपल डाला जाता है, देखिए इसमें मैंने सैंपल डाल दिया। अब देखिए कि क्या होगा, इसमें ये धीरे धीरे आगे पास करेगा और इसका कलर चेंज होगा। अब देखिए तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि जैसे जैसे ये आगे बढ़ रहा है वैसे वैसे आपको एक चेंज दिखाई पड़ेगा। ध्यान से देखिएगा, इसमें थोड़ा सा टाइमिंग लगता है, अभी पूरा ख़त्म होने वाला है। आप ध्यान से देखिए, फिर मैं आगे आपको बताऊंगा। ज़्यादा वक्त इसमें नहीं लगता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपने देख लिया कि किस तरीके से है, ठीक है। तो यहाँ पर कोई भी लाइन आपको विजिबल नहीं है। तो दोस्तों आपने देखा कि यहाँ पर कोई भी लाइन विजिबल नहीं हुआ। अगर इसमें लाइनिंग विजिबल हो जाता है इसका मतलब ये हुआ कि ये pregnant है। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये लाइनिंग विजिबल क्यों नहीं हुआ। इसलिए क्योंकि डॉग के यूरिन में H C जी नाम का हार्मोन नहीं पाया जाता है, इसके वजह से ये किट काम नहीं करेगा। जो ह्यूमन वाला किट है वो डॉग पे काम नहीं करेगा। बट डॉग के लिए भी एक किट आता है जिसको कैसे चेक करना है वो मैं आपको बताता हूँ। डॉग के लिए एक किट स्पेशल आता है जिसमें रिलैक्सिन नाम का हार्मोन चेक किया जाता है, ठीक है। रिलैक्सिन नाम का हार्मोन चेक किया जाता है और वो ब्लड सैंपल ले करके फिर उस पर डाला जाता है। तो वो जो सैंपल है वहाँ पर जाने के बाद कलर चेंज कर देता है और इससे पता चल जाता है कि डॉग के ब्लड में रिलैक्सिन नाम का हार्मोन है और आपका dog pregnant है। अब वो जो किट है वो मेरे पास अवेलेबल नहीं है क्योंकि वो जो किट है काफ़ी कॉस्टली आता है, लगभग सात हज़ार का वो किट आता है। अगर आपको एक बार चेक करना है तो आपका सात हज़ार रुपया चला जाएगा। मतलब ये समझो कि जितना का बउआ नहीं उतना का झुनझुना आपका हो जाएगा।
इसलिए कोई भी ब्रीडर डॉग वाला किट नहीं रखते हैं, ठीक है, क्योंकि डॉग को फीड करने का जो खर्चा ही आएगा एक महीने का वो अराउंड सात हज़ार रुपये का आएगा। तो आप लोग किट खरीदने से बढ़िया है कि आप लोग एक महीने अच्छा खाना ही खिला दो अपने डॉग को, अगर होने वाला है तो भी रिजल्ट मिल जाएगा। अब दोस्तों आप लोग मेरे से ये पूछोगे कि डॉग का फिर पता कैसे करे कि pregnant है या फिर नहीं है। दोस्तों इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है कि जब आपका डॉग इक्कीस दिन से ऊपर का आ जाएगा तो फिर आप उसका ultrasound कर सकते हो, ठीक है। इक्कीस से चौबीस दिन या फिर सत्ताईस दिन का होगा तो आप उसका ultrasound करोगे तो उसमें डेफिनेटली पता चल जाएगा कि वो pregnant है या फिर नहीं है। और अगर आपका डॉग पैंतालीस डेज से ऊपर का हो चुका है तो अगर आप उसको Xray करोगे तो पता चल जाएगा कि डॉग के अंदर कितना बेबी है। जो Xray होता है वो सबसे बेस्ट होता है कि आप पता कर पाओ। और Xray का कॉस्टिंग भी आपको दो तीन सौ रुपया लगेगा, ज़्यादा लगेगा नहीं, और जो भी चार्जेस लग जाए। अब मैं आपको बताता हूँ कि सिंपल में फ्री में आप लोग कैसे पता कर पाओगे कि आपका dog pregnant है या फिर नहीं है। सारा किट हो या फिर Xray हो, ultrasound हो, ये सब का झंझट ही आपका ख़त्म हो जाएगा। अब दोस्तों मैं आपको लाइव दिखाता हूँ कि आप लोग कैसे पता कर पाओगे कि आपका dog pregnant है या फिर नहीं है। अब ये जो पता चलेगा आपको वो अराउंड इक्कीस से चौबीस दिन के बाद या फिर पच्चीस दिन के बाद आपको पता चलेगा, या फिर एक महीने के बाद आप पता कर पाओगे घर पे ही। तो दोस्तों अब मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप लोग पता कर पाओगे। तो सिंपली आप देखिए कि ये सिलू है, इधर आइए नज़दीक देखिए। नज़दीक से जब आप देखोगे तो इसके निप्पल का जो साइज़ है वो इंक्रीज़ कर गया है। आप देखो लास्ट वाला निप्पल देखो, ये देखो, ये देखो, ये इंक्रीज़ कर गया है। आप लोग निप्पल से ही पता कर पाओगे कि आपका dog pregnant है या फिर नहीं है। पहले जो था इसका निप्पल वो एकदम डाउन था, सटा हुआ था, चिपका हुआ था, ठीक है। और आप नज़दीक से दिखाइए, हम्म और देखिए मेटिंग के बीस से पच्चीस दिन के बाद जो निप्पल होता है उसका कलर हल्का पिंकिश होने लगेगा, ठीक है, यहाँ पे जैसे कि आप दिखाई पड़ रहे हो। और सिलू जो pregnant है अभी अराउंड चालीस दिन की हो चुकी है मेटिंग की, तो इसके वजह से जो निप्पल है उसका साइज़ काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो गया है। अब पंद्रह दिन के अंदर इसका पप्पी होगा। तो आप इसका स्टोमक भी देख सकते हो, अगर आप स्टोमक देखोगे तो इसका स्टोमक का साइज़ भी काफ़ी इंक्रीज़ किया गया है। और लास्ट में ये जो निप्पल आपको यहाँ पे दिखाई पड़ेगा, इसमें एक मतलब ऐसा लग रहा है कि दो पार्ट में ये डिवाइड हो गया है। पहले उतना ज़्यादा नहीं लगेगा, बट मेटिंग के जैसे जैसे दिन आ, मतलब नज़दीक आते जाएगा वैसे वैसे इस दोनों भाग में निप्पल के साइड में आपको स्पेस और इसका साइज़ बड़ा होते लग होने लगेगा। तो इसलिए आप लोग जब भी अपने डॉग का मेटिंग करवाते हो तो पहले पिक्चर खींच लीजिए, और फिर जब पच्चीस दिन सत्ताईस दिन का होगा फिर पिक्चर खींच करके आप लोग मैच करिएगा कि साइज़ इंक्रीज़ हुआ कि नहीं हुआ। अब दोस्तों कभी कभी क्या होता है कि फॉल्स प्रेगनेंसी भी हो जाता है, मतलब ये कि सब कुछ तो ऐसा ही लगता है कि dog pregnant है, निपल बड़ा हुआ, सब कुछ बड़ा हुआ, बट dog pregnant होता नहीं है, ठीक है। तो ऐसे में आपको लोकल डॉक्टर ही बता पाएंगे टेस्ट करके, या फिर अगर आपको फॉल्स प्रेगनेंसी के बारे में डिटेल में जानना होगा तो आप लोग कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको बता दूंगा कि फॉल्स प्रेगनेंसी कैसे पता कर पाएँ। तो दोस्तों जो तरीका मैंने आपको इस वीडियो में बताया है वो अल्टीमेट तरीका है, इसके अलावा कोई भी तरीका नहीं अवेलेबल है कि आप लोग पता कर पाओ कि आपका dog pregnant है या फिर नहीं है। फ़िलहाल में इजी वे में कोई तरीका नहीं है। अगर इन फ्यूचर कोई आएगा तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा। तो फ़िलहाल यही सब तरीका था, आपने पूरा वीडियो देखा, अच्छे से समझ गया होगा। देख सकते हो कि मैं धूप में हूँ और इतना अच्छा इन्फॉर्मेशन आपको दिया है, तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिए। दो हज़ार लाइक्स का एम है, आप लोग जितना जल्दी पूरा कर सकते हो करिए। और नीचे कमेंट करिए कि आप लोगों को कैसे पता चलता है कि कोई dog pregnant है या फिर नहीं है। हाँ दोस्तों, क्या होता है कि डॉग जब भी मतलब pregnant होगी तो थोड़ा सा सुस्त हो जाएगी और अपना एक सेपरेट जगह खोजेगी, उस जगह पे रहेगी। ये सब एक छोटा सा सिम्टम है। तो ये सब एक मतलब टिप्स है जिससे आप पता कर पाओगे कि आपका डॉग जो है वो pregnant है, बट मेनली आप निपल देख करके पता कर पाओगे। <laughs> तो दोस्तों ये था एक बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो, बहुत ही प्यारा वीडियो। आपको कैसा लगा आप लोग कमेंट करिए, और दस में से कितना नंबर देना चाहोगे इस इन्फॉर्मेशन के लिए, जितना डिटेल में मैंने आपको बतलाया है, आप लोग कितना नंबर देना चाहोगे, आप लोग ज़रूर नंबर दीजिए। और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरीके के रेड कलर में आपको नीचे सब्सक्राइब मिलेगा। सब्सक्राइब करने का कोई भी पैसा नहीं लगता है, फ्री ऑफ कॉस्ट, और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको फ्री में मिलती रहेगी। तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम लोग मिलते हैं बहुत सारे वीडियोस में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।